हेलो दोस्तो, मैं अन्सराज कुमावत, आप सभी का एक बार फिर से एक्सपर्ट नर्सिंग क्लासेज में स्वागत करता हूँ जल्दी से सभी का इंडेट्स वीडियो को सेर कर दें फिर अपन आज की अपन आज की जो क्लास इसको स्टार्ट करते हैं जल्दी से सभी बच्चे सेर कर देंगे क्लास को बिल्कुल सभी को गुडी इवनिंग जल्दी सभी बच्चे क्लास को सेर कर देंगे फिर अपना आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं आज का जो अपना वीडियो रहेगा वो MPCHO, Bihar CHO, CRPF, ESIC और Bihar Stapners के लिए रहने वाला है इसके अंदर अपन गेस पेपर मैं आपके लिए आज लेकर आया हूँ ठीक है तो जल्दी से सभी बच्चे सेर कर दें फिर अपना आज की क्लास को स्टार्ट कर रहे हैं और MPCHO की जो वेकेंसी आई थी 3570 पोस्ट के लिए उसके ओनलाइन जो फॉर्म में वो स्टार्ट हो गए हैं आज इसी जो है ओनलाइन फॉर्म आप अप्लाई कर दें ठीक है कैसे अप्लाई करना है और मैंने वीडियो बना दिया है चैनल पर जाके आप लोग देख सकते हैं हाँ जी जल्दी से सेयर कर दें आप सब लोग फिर अपना आज की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ पर जी हाँ बिल्कुल सभी बच्चे यहाँ पर सेयर करेंगे और जो भी केंड़ेट्स नए है चैनल पर नीचे रेट के लर में जो सब्सक्राइब को बटन दिखा जा रहा है उसको अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओल पर जुरू प्रेस कर लेना ताकि जब भी लाइव क्लास से होगी तो उनकी नोटिफिकिशन आपको मिल सक कि यहां से आपको नर्शिंग वेकेंसी निकली है 3570 पोस्ट के लिए उस वेकेंसी के अंदर भी जो है जो ओनलाइन फॉर्म कैसे अप्लाइब करना है उसका वीडियो भी अप्लोड हो चुका है और उसकी एक्साम के बार में जो भी डेट आएगी उस डेट की इनिफिकिश के लिए रहेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहां पर जैसा कि पिछली क्लास के अंदर क्यूसर नंबर जो है 400 तक क्यूसर कर लेते हैं आज आपने 400 एक नंबर से क्यूसर से यहां पर सोल करेंगे तो क्यूसर फॉर युरो वन आपकी स्क्रीन पर है टोटल स्कॉर ऑफ ग्लास को कॉमा स्केल इज यानि जो टोटल स्कॉर कितना होता ग्लास को कॉमा स्केल का ओप्शन ए है आपका स्क्रीन पर 5 ओप्शन भी है आपका 10 ओप्शन सी है 15 और ओप्शन डी है 20 जल्दी से सभी बच्चे कमेंट करेंगे क्यूसर नंबर 401 का सही आंस्वर क्या होगा जी हाँ सभी बच्चे कमेंट करते हैं आपे सभी बच्चे जल्दी से कमेंट करेंगे क्यूशन नमबर 401 का सही answer क्या होगा जल्दी से कमेंट करें ग्लासगो कॉमा स्केल ग्लासगो कॉमा स्केल का total score क्या होगा जल्दी सभी बच्चे कमेंट करेंगे क्योषन नमबर 401 का सही आंसवर क्या होगा, सही आंसवर होगा दोस्तों इसका option C 15, कितना होता, total score 15 होता है, यानि glass go comma का total score होता, वो 15 होता है, ये आपके exam question पूछा जाए, टी गलास go comma scale का maximum score कितना होता है, तो maximum score कितना होता, दोस्तों 15 ही होता है, और ये आपको glass go comma का स्केल का minimum score पुछा जाए तो आपको कितना रखना है तीन minimum score glass go comma scale का कितना होता है तीन होता है और इसके दिने जो parameters use किये जाते हैं वो कौन से होते हैं उसको याद करने या तरीका दोस्तों EVM जैसे अपने जाते हैं बोटर मशीन होती है आपकी EVM मशीन जो बोलते हैं इसको इस परकार से आप याद कर सकते हैं इसके sequence को आई-4 आपका आई-movement वी-4 वर्बल रेस्पोंस एन वर्म फोर मोटर रेस्पोंस ठीक है तो इस परकार से आप EVM से इसको ग्लास को कॉमा के प्राइमिटर को याद कर सकते हैं यह आई-डार याद कर सकते हैं इस परकार से आपको याद करना है यहां कि उसके पूछा गया था आपका यह तो कितना है जिन जिनने उने भी option C answer दिया उन सभी बच्चों का बिलकुल सही answer यहाँ पे रहेगा चलिए दोस्तों बैठते हैं next question की तरफ question number 402 आपकी screen पे है the most preferred intramuscular injection site for children is चिल्डरन के अंदर most intramuscular injection की site कौन सी है option A है आपका deltoid, option B है ventrogluteal, option C है आपका dorsogluteal and option D है आपका vastest lateralist जल्दी से बच्चे comment करेंगे question number 402 का सही answer क्या होगा यहाँ पे क्या पुछा है आपसे यहाँ पे पुछा है कि जो चिल्डरन के अंदर intramuscular injection दिया जाता है इसकी most preferred site कौन सी होती है वह आपसे पुछा गया है तो option आपके पास 4 है option A है आपका deltoid, option ventogluteal, option C dotsogluteal and option D है vastest lateralist जल्दी से बच्चे comment करेंगे question number 402 का सही answer क्या होगा जल्दी से भी comment करेंगे most preferred site कौन सी होती इंटramuscular injection की चिल्डरन के अंदर वह है option D, vastest lateralist जिन दिन का भी option D answer आया है जिन्होंने भी option D चूज किया है उन सभी का जो है यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब है ठीक है option D, vastest lateralist ठीक है चलिए बात करते है next question की तरफ question number 403 आपकी screen पे है one once is यह एक once के अंदर कितना gram होता है या फिर कितना ml होता है आप से question पूछा जाता है option A आपका 10 gram, option B है 20 gram, option C है 30 gram and option D है 40 gram जल्दी सभी बच्चे comment करेंगे question number 403 का सही answer क्या होगा बिल्कुल सभी बच्चे आपे comment करते बिल्कुल सभी बच्चे comment करेंगे question number 403 का सही answer क्या होगा तो कितना होता दोस्तो one once के अंदर, one once के अंदर आपको कितना होता 30 gram, कितना होता 30 gram या फिर अपने कह सकते हैं 30 ml जो है एक once के अंदर, एक once के अंदर कितना होता है 30 ml या फिर 30 gram तो exam question कैसे पूछा सकता है आपको ठीक है इस परकार से आप इसको याद रखेंगे चलिए जिनोंने भी option C आंसवर चूज किया उन सभी का यहाँ पर विलकुल सही जबाब है चलिए next आपन बात करें यहाँ पर question number 404 आपकी screen पर है drug that cause expulsion of gases from the intestinal tract is option A आपका estrogen, option B आपका cathartics, option C आपका carminatives and option D आपका emetics जल्दी से भी comment करेंगे यहाँ पर question क्या पूछा गया है drug यहाँ जो drug है देट क्या करिए कोज करिए expulsion of gases from the intentional tract यहाँ जो intestinal tract होती है अपनी वहाँ से जो है gas को expuls करना वो कौन से drug का काम होता है तो option A आपका estrogen, option B cathartics, option C आप कार्मी नेटिव and option D है emetic तो सही answer क्या है दोस्तों? option C कार्मी नेटिव, option C यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब जिनोंने भी option C चूज किया है उन सभी का यहाँ पर बिल्कुल सही जवाब है पुनम, दीवेडी, MSN, दीपक, साक्या, जिल्दी सभी बच्चे आपके कमेंट किये हैं और इस question का जो सही answer है तो option C जिस जिस ने भी चूज किया है उन सभी का बिल्कुल सही answer है, option C कार्मी नेटिव, ठीक है चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ, question number 405 आपके screen पर है administration of medicine, just below their skin is cold, यानि जो medicine आप administration करते हैं, कहाँ पर इसकीं के just below scan के just नीचे की तरफ, जो आप admission करते हैं, उसको क्या करते हैं option A है आपका intra-muscular option B है intra-dermal option C है intravenous and option D है आपका sub cutaneous तो क्या कहेंगे दोस्तो स्कीन के जस्ट नीचे जो आप एडमिशन करते हैं उसको क्या कहेंगे सभी बच्चे कमेंट करेंगे क्यूशन नमबर 405 का सही आंस्वर क्या होगा बिल्कुल दीपक शाक्या एमस सेनी पूनम डिवेदी मनपृत सिंग बिल्कुल यहाँ पर सभी बच्चे कमेंट करते हुए यहाँ पर अमीत मिजोरिया जल्दी सभी कमेंट करेंगे तो यहाँ पर जो सही आंस्वर होगा दोस्तों वो होगा option B intradermal option B यहाँ को सही आंस्वर है जब आप स्क्रीन के ज़स्ट विलोग देते हैं तो उसको क्या लगाएंगे subcutaneous ठीक है चलिए दोस्तों बढ़ते हैं next question की तरफ question number 406 आपकी screen पे है the difference between oral and rectal temperature यहने आपको difference बताना है कि जो आपका oral temperature आपका check करते हैं और जो rectal temperature चेक करते हैं उनमें कितना difference होता है तो option A है आपका 1 degree, option B है 2 degree, option C है 3 degree and option D है आपका 4 degree यहाँ पे क्या बताना है कि oral temperature और rectal temperature के बीच में कितना difference होता है यानि आप जब orally जब temperature चेक करेंगे और rectal जब temperature चेक करेंगे तो उनके बीच में कितना difference होता है वो आपको answer करना है जल्दी से सभी यहाँ पर comment करेंगे क्या होगा इस question का सही answer बिल्कुल सभी जल्दी से comment करेंगे question number 406 का सही answer क्या होगा बिल्कुल सभी बच्चे यहाँ पर comment करते हुए जल्दी से answer आ रहे हैं कुछ B बता रहे हैं कुछ A बता रहे हैं जलजी से सभी कमेंट करेंगे क्यूशन नमर 406 का सयान सब्सक्राइब होगा तो क्या होगा दोस्तों option A 1 degree finite कितना difference होता है 1 degree finite का difference होता है यानि औरली अपन देखते हैं तो कितना आता दोस्तों 98.6 degree finite आपका औरली आता है और rectally जो है 99.6 degree finite जो है आप इसको normal मानते हैं ठीक है चलिए इन दोनों के बीच में कितना difference होता है 1 degree finite का यहाँ पर difference हो गया है ठीक है चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ question number 407 आपकी screen पे है an agent that inhibits the growth of bacteria यानि एक agent है जो की bacteria की growth को रोक रहा उसको क्या कहेंगे option A आपका बेक्ट्रियो स्टेटिक option B है बेक्ट्रियो साइड option C है carrier and option D आपका बेक्ट्रियो स्टेटिक जिससे सब कमेंट करेंगे question number 407 का सही answer क्या होगा question में क्या पूछा गया है कि कोई agent है जो क्या कर रहा है bacteria की growth को रोक रहा सिरफ उसकी growth को inhibit कर रहा तो उसको open क्या करते है bacteria static और यदि वो bacteria को kill कर देता तो उसको open क्या कहेंगे bacteria side तो यहां पर बिल्कुल सही answer क्या होगा दोस्तो option A यहां पर बिल्कुल सही जवाब जिन जिन का भी option A जिनों ने भी चूज किया उन सभी का यहां पर बिल्कुल सही answer है चलिए बढ़ते है next question की तरफ question number 408 आपकी screen पर है the immunization is a method of pain जो आपके immunization है वो क्या method है primary prevention है secondary prevention है tertiary या फिर barrier prevention जल्दी से भी comment करेंगे कि जो immunization अपन करते हैं किस type की prevention के अंदर आता है जल्दी से भी comment करते हुए यहां पर जल्दी से भी comment करेंगे question number 408 का सही answer क्या होगा सभी बच्चे यहां पर comment करेंगे question number 408 का सही answer क्या होगा जल्दी से सब भी लोग comment करेंगे question number 408 का सही answer क्या होगा दोस्तों तो चाहोगा सही answer के एंदर आता है कि किया बात करेते कि इम्maji किसे अंडर आता है यहांपे जो है गुश्ब और 908 में क्या होगा सही ahne top यहांपर अपनग्र क्या बात कर रहे थे कि इम्maji कीनशेस जो है वह आ मतलब कोज़े टायूए के राएगा तो वो आएगा दोस्तों आपका primary prevention excellent अंदर option A यहां पर बिल्कुल सही जवाब और मैंने आपको क्या बताता है primary prevention के अंदर आपको क्या क्या आता है health promotion क्या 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 आता है health promotion and specific protection क्या आता है health promotion and आपका specific protection जो है primary prevention के अंदर आता जिसके अंदर आप जो vaccine लगाते हैं, immunization करते हैं, health, nutrition, health education सभी किसके अंदर आते हैं primary prevention के जिसका कि अपने पिछली classes के अंदर भी बात करी थी कि primary prevention के अंदर क्या आता आता health promotion and specific protection, secondary prevention के अंदर क्या आता जिसके आपका school health survey है यह भी आपका secondary prevention के अंदर आता है ठीक है जानी जिसके अंदर early diagnosis और treatment का कोई भी चीज हो उसको किसको कहेंगे secondary prevention के अंदर आएगा और टरसरी prevention के अंदर क्या आएगा दोस्तों जो की rehabilitation और disability limitation को क्या कहेंगे टरसरी prevention के अंदर यह दोनों आएगे ठीक है चलिए बात करते हैं next question की तरफ question number 409 आपकी screen पे है the position recommended for a patient with epistaxis and epistaxis वाल पोजिशन को कौन सी position आप जो है provide करवाएंगे तो यहाँ पे कौन सी position provide करवाएंगे दोस्तों आप जब भी कोई epistaxis वाला patient आता है तो उसको जो recommended position होती वो कौन सी होती है sitting with head turning forward आगे की तरफ जो है उसका head को जुखाते हुए और उसको बेठा के आगे की तरफ उसका head जुखावा रहना चाहिए epistaxis वाला patient के अंदर आप यह वाली position provide करते हैं option C यहाँ भी बिल्कुल सही जवाब चलिए दोस्तों बढ़ते है next question के तरफ question number 410 आपके screen पे है which of the following is an independent nursing function option A आपका administration of oral medicine option B है आपका administration of injection option C आपका giving blood transfusion and option D है आपका health education जली से comment करेंगे question में क्या पुछा गया which of the following is an independent यानि आपके पुछा गया कि जो है nursing function कौन सा जो है इक सा परिक्ष्टर है जो की nurse independent कर सकती है ठीक है तो यहाँ पर option है आपका oral medicine administration करना option B admission of injection option C आपका giving blood transfusion and option D आपका health education तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा question सही answer होगा question number 410 का तो सही answer क्या हो दोस्तो option D health education health education एक question का सही answer होगा क्योंकि health education जो है जो nursing है जो nurse है वो independently है वो nurse का function है health education देना बट जो है admission and medicine यह सब क्या है doctor के prescription के बाद में ही दी जाती है medicine injection और the blood transfusion होता है यह भी सब doctor के prescription के बाद में हो दिया जाता है independently जो काम होता है nursing का वो होता है health education जो है दी जा सकती है ठीक है next one बात करें question number 411 अपने screen पे है priority attention required for an unconscious patient और unconscious जो patient है उसके अंदर priority क्या रहेगी आपकी तो option A यह आपका nutrition option B है elimination option C है आपका airway potency and option D है आपका exercise जल्दी सब बचे कमेंट करेंगे question number 411 का सही answer क्या होगा जल्दी से सभी comment करेंगे सभी यहाँ पे comment करते हुए कोई B बता रहा है कोई C बता रहा है बिल्कुल सभी जल्दी से comment करेंगे question number 411 का सही answer क्या होगा यहाँ पे जो है सभी comment करते हुए question number 411 का सही answer क्या होगा सभी comment करेंगे यहाँ बिल्कुल बिल्कुल फास्ट यहाँ पे comment आ रही है जल्दी से सभी comment करेंगे question number 411 का सही answer क्या होगा बिल्कुल सभी यहां पे comment करते हुए तो यहां पर क्या हुआ दोस्तो जो priority attention रहेगी आपके unconscious patient के अंदर unconscious patient है unconscious patient के अνदर जो priority रहेगी airway patency यानि क्या करना है airway को patent रखना है airway को open रखना है वो priority करेगी unconscious patient के अंदर ठीक है option C यहां पे बिल्कुल सही जब आप जिनों ने भी option C चूज किया है उन सभी का यहाँ पे जो है option C बिल्कुल correct answer है next आपन बात करें question number 412 आपके screen पे है which of the following is related to vision testing यह निन में से कौन सा जो है vision testing से related है option A है आपका tuning fork, option B है sun elan chart and option C है आपका litmus paper and option D है आपका acidic acid जल्दी से comment करेंगे question number 412 का सही answer क्या होगा बिल्कुल सभी को comment करना यहाँ पे बिल्कुल सभी comment करिए आप लोग जल्दी से comment करें question number 412 का सही answer क्या होगा which of the following is related to vision testing जल्दी से भी लोग comment करेंगे question number 412 का सही answer क्या होगा बिल्कुल सभी यहाँ पर comment करते हुए यहाँ पर जो सही answer होगा दोस्तो vision testing के अपने जब बात करेंगे कि जो vision अपने देखते हैं किसे चेक करते हैं तो किसे करते हैं सनेलन चार्ट से तो आपने देखा होगा जब भी कहीं भी आप सेलेक्ट होते हैं और documents verification हो जाता है और जब आपको medical होता है तो medical के समय आपका eye test भी होता है उसके अंदर आपको सनेलन चार्ट होता है यह आपने देखा होगा यहाँ आपको जहां पर medical होता है इस प्रकॉल नचर्ट होता है और विजन testing के लिए यूज किया जाता है थीक है love video吧 बढ़ते हैं आपका, None of these तो यहां पे आपका आंसे चाहिट करना, Question 414 का Q2.414 का, क्या पूछा है कहा है, यहां पे देखिए Accurants of a Group of Illness यानि किसी Group of Illness की Accurants होना यानि होना ऊफ similar nature और एक सिमिलर नेचर के अन्दर इन एकसस ऑफ नेच्छरल एक्सपक्टेशन यह जो natural expectation होता है उससे ज्यादा access ठीक है एक अधिक मातरा के अंदर आपको देखते हैं कि जो occurrence होती है किसी group of illness की तो उस condition को अपन क्या कहेंगे तो उसको क्या कहेंगे दोस्तो epidemic कहेंगे क्या कहेंगे epidemic यह epidemic की अपन कह सकते हैं definition ही है ठीक है उसको क्या कहेंगे epidemic कहेंगे option B यहां पर बिल्कुल सही answer है चलिए बढ़ते हैं next question की तरफ question number 415 आपन बात करेंगे question number 415 आपके screen पे है world health day is on इन जो आपको world health day है वो कब मनाया जाता है तो आपका option A है 10 अगस्ट, option B है आपका 12 माई, option C है आपका 7 अप्रेल and option D है 1st December तो world health day कब मनाया जाते हैं दोस्तों कब मनाया जल्दी सभी comment करेंगे question number 415 का सही answer क्या होगा, बिल्कुर सभी उच्ची comment करेंगे question number 415 का सही answer क्या होगा, बिल्कुर सभी यहाँ पे comment करते हुए question number 415 का जो सही answer होगा, कब होता है जो दोस्तों, world health day आपका 7 अप्रेल को मनाया जाता है ठीक है, World Health Day ककब मनाया जाता है, 7 अपरेल को, यह Qsns बहुत बार एक्जामें पुछा गया है, नोट के लिज़े, 7 अपरेल को नेक्स्ट अपन बात करें, क्यूशन नमबर 417 आपकी स्क्रेशन पर है आई डिजीज द्यू टू डेपिसेंसी और विटामिन ए यान विटामिन ए की डेपिसेंसी से कौन सी डिजीज आपको देखने को मिलती है, उसका आपको आंस्वर करना है Option A है आपका पेलेगरा, Option B है बीटोड हिस्पोर्ट, Option C है आपका एंगुलर इस्टोमेटाइटिस and Option D है ओस्टियो मलेशिया, क्यूशन नमबर 417 का सही आंस्वर क्या होगा जल्दी से बचे कमेंट करेंगे, क्यूशन नमबर 417 का सही आंस्वर है, क्या होगा यहाँ पे पूछाएगी जो I disease है, वो किसकी, sorry, I disease due to deficiency और vitamin A, याई vitamin A की deficiency से कौन से disease होती है, वो आपको आंस्वर करना जो option दिये गए उन में से ठीक है, सभी यहाँ पे कमेंट करेंगे, question number 417 का सही आंसवर क्या होगा, जल्दी से बिल्कुल सभी जल्ने कमेंट करेंगे, question number 417 का सही आंसवर क्या होगा जल्दी से भी लोग कमेंट करेंगे Q417 का सही आंसर क्या होगा बिल्कुल यहाँ पर सभी बच्चे कमेंट करते वे कोई B बता रहा है कोई A बता रहा है जल्दी से भी लोग कमेंट करेंगे Q417 का सही आंसर क्या होगा यहाँ पर जो सही आंसर होगा beto response इसके साथ ही night blindness . Night blindness पह आपकी vitamin A की सब्सक्राइब की कमी से देखने को मिलते है . इसके साथ ही आपका beto transport व को गया इसके साथ या ब्र से ritic Zeus लिए आपकी जो है विटामिन-A की さच Hz बिलते हैं विटामिन B3 यानि नाइशिट की कमिशा आपकी पेलेगरा डिजीज होती है और पेलेगरा के अंदर क्या होता दरुस्तो पहले इसको अपन 3D जो भी कहते हैं 3D सिम्टम जेखने को मिलता है या पर अपन कह सकते हैं 3D डिजीज भी इसको कहते हैं और आजकल क्या कर दिया है 4D कर दिया गया क्या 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 है 4D 4D यानि पहले इसके अंदर जो है तीन चीज इन्क्लूट थी Dermatitis, Demensia और diarrhea आजकल जो है फूर्थ दो नंबर का जो एड़ क्या है वो है death ठीक है पेलेगरा के अंदर क्या जोट दिया गया है 4D और इसके अंदर पहले क्या था? डाइरिया, डेमेंसिया और डर्मेटारिटिस आजकल इसके अंदर क्या एड़ कर दिया डेथ तो इस परकार से इसको आजकल 4D डिजीज भी कहा जाता है कोई लेगरा को और मैंने एक क्यूशन आपको बताया था कि 3-day 3-day disease किसको कहते हैं दोस्तो 3-day disease तो आपके जो 3-day disease किसको कहते हैं रूबेला को रूबेला को क्या कहते हैं 3-day यानि 3-day यानि दिन ठीक है 3-day disease किसको कहते हैं रूबेला को और 3-day ये एक तो होता 3-day और एक होता आपका 3-day तो 3-day disease तो किसको कहते हैं रूबेला को और तो 3D होती है उसको करते हैं पेले गराबो लेकिन आज गर 3D की जगर यह क्या हो गया है 4D हो गया है ठीक है 4D के अंदर क्या है आएगा आपका डाइरिया डेमेंसिया डर्मेटाइटिस एंड प्लास्टिक अंदर डेट चले दोस्तों बढ़ते हैं एक्स्क्रीशन के तरब क्यूशन नमबर 418 आपकी स्क्रीन पर है फॉंक्षन ऑफ विटामिन के यहनि विटामिन के क्या फॉंक्षन है ऑप्षन ए ए आपका हेल्प in वॉंड हीलिंग option B है आपका help in formation of healthy bones and teeth and option C है आपका helps for clothing of bloods and option D है आपका helps in calcium absorption for the intestine बिल्कुल सभी बच्चे comment करेंगे question number 418 का सही answer क्या होगा vitamin K का function क्या होता जल्दे सभी comment करेंगे question number 418 का सही answer क्या होगा बिल्कुल आपके सभी बच्चे comment करते हैं question number 418 का सही answer क्या होगा तो क्या है vitamin K का function vitamin K का function क्या होता दोस्तो clothing of blood helps for clothing of blood ठीक है option C आपे बिल्कुल सही answer है चलिए बात करते हैं next question की तरफ question number 419 आपके screen पे है pulse polio immunization is organized in India during the month यह आपर जो pulse polio immunization program होता है उसके अंदर जो organize किया जाता है पल्स polio कब होगा यह कब जो है pulse polio यह polio का जो दो गुन जो आपको पिलाई जाती है नॉर्मली जो पांस साल से चोटे बच्चों को तो नॉर्मली वो कौन से मंत के अंदर इंडिया के अंदर organize किया जाता है यह आपको इस cancer बताना है option है आपका number of February option भी है माई to September यहाँ पर जो है यह दियोस तो और नहीं होगा to होगा यहाँ ठीक है miss printing है यहाँ पर to होगा ना चलिए इसको करी लेते हैं ठीक है ठीक होगा ठीक है तो यहाँ पर होगा यह तो यहाँ पर क्या पुछा कहता आपसे कि जो आपका pulse polyamidysis है कब organize किया जाता है कौन से मंत के अंदर organize किया जाता है इंडिया के अंदर तो normally कब किया जाता है दोस्तों November से लेकर के फरवरी के बीच में November to February option A यह आप बिल्कुल सही जवाब है ठीक है इसके साथ ही मैं आपको होता तो friends फर्स्ट जो pulse polyamidysis हुआ था वो भी December के December और January के अंदर ही हुआ था ठीक है जब पहली बार जब pulse polyamidysis प्रोग्राम आया था जो फिसमें फर्स्ट बार से फर्वरी के मंद तक में जो है आपको यह जो प्ल्स पोलियो जो है immunization किया जाता है ठीक है दिसम्बर से फर्वरी के अंदर ठीक है जो मास लेवल पर जो किया जाता है जिसको आपने देखा होगा अमिताब बच्छन जिसका नेक्स्ट अपन बात करते हैं आपका 420 आपके स्क्रीन पर है वीच वन आप देख फॉलोंग डिजीज ट्रांस्मिटेड थू वाटर यान इन में से कौन से डिजीज है आपकी जो वाटर के थू ट्रांस्मिट होती है अपसlement A है आपका टाइफोईड, अपसlement B है त्च यूबर कोलोसिस, अपसन C है आपका मेजल्स and ओपसिन D है आपका चिकन बॉक्स जल्दी से भी कमेंट करेंगे Q4 20 का सही answer क्या होगा Q4 20 का सही answer करेंगे जल्दी से सभी answer करते हुए यहां पर सभी बिलकुल fast answering आते हुए Q4 20 का जल्दी सभी लोग comment करेंगे Q4 20 का सही answer क्या होगा क्या होगा sabh dumm यहां पर क्या पुछा है कि water के through disease कॉनची transmit होती है जो option दिये गए उसमें से तो सही answer क्या हूँ दोस्तो टाइफ होई ठीक है टाइफ होई जो है आपकी water के द्वारे transmit होने वाले disease है ठीक है option यह यहां पर बिलकुल सही answer है चलिए next अप में बात करें question number 421 आपकी screen पर है यहां पर question number 421 दिया गया है क्या दिया गया है दोस्तों अच्छे से पढ़ो limitation of freedom of moment of whale person और domestic animals exposed to the chemical disease for a period of time not longer than the longest incubation period of that disease यहां पर आपको क्या क्या गया है कि जो whale person यह जो अच्छा खासा person है उसके freedom को limited कर देना है जो moment करता था मतलब कहने का मतलब अपन जैसे भी कोरोना केंदे जब कॉरंटाइन कॉरंटाइन आप जब सुन रहे हैं उसका यही मतलब होता है कि यह आप किसी communicable disease ठीक है कुई सी communicable disease के संपरक में आये हैं उससे exposed हुए हैं तो उस communicable disease के maximum incubation period maximum incubation period तक आपको जो isolate करके रखा जाता है या फिर आपको limitation दिया जाता है या आपको घर से बाहर नहीं निकलना है आपको यहीं रहना है तो उस condition को अपन क्या कहते हैं दोस्तों वह आपको an answer बताना है तो option a अंदर क्या होता है यहां परोसन को आपको क्या क्या जाता है аздर क्या जाता है या फिर कर सकते हैं उसके moment को जो वह नोर्मली जैसे अपन लोग घूमते हैं आराम से नोर्मली लेकिन उसको रिस्ट्रिक कर देना कि आपको यहीं पर रहना है बाहर नहीं निकलना है जैसे कॉरंटाइन के अंदर कर रहे थे यह जब कोरोना के लिए कॉरंटाइन किया जा रहा था उस कंडिशन में कि आपको जो कम्रीक्फवाटल देजीज के एक्सपोज में आ गया है उसको तब तक उसको कहते हैं आइसोलेट करके रखना या पर अपन खेंगीर लिमिटेट करके रखना है किसी भी डिजीज के longest, यानि उसके जो किसी भी डिजीज के longest, इंक्यूबेशन प्रिएट होता, वहाँ तब उसको क्या कर देना, उसके freedom of moment को क्या कर देना, limitation कर देना, तो अपन क्या कएंगे दोस्तों, quarantine काइंगे, और मैंने आपका एक चीज़ और रुप रता ही ते आपको कि quarantine period क्या होता है किसी भी disease का जो maximum incubation period होता है उसको बन क्या करते है quarantine quarantine period क्या करते है ठीक है तो चलिए बात करते हैं यहाँ पर question 421 का जो सही आंसर होगे क्या होगे दोस्तो option C quarantine किसी को नहीं समझ बाया है तो जो है बाद में comment कर देना मैं आपको अलग से भी समझा दूँगा question 422 का question 422 आपकी screen पे है the largest gland in the body यानि body के अंदर सबसे largest gland कौन सी है option यह आपका pituitary gland option B है आपका spleen option C है pencreas and option D है liver जल्दी सब भी लोग comment करेंगे question 422 का सही आंसर क्या होगा question 422 में क्या पुछा है कि largest gland कौन सी है body की तो कौन सी होती दोस्तों कौन सी होती largest gland option D liver liver जो है आपकी largest gland है body की बिल्कुर जिन जिनोंने भी option D आंसर किया उन सबी का correct answer है next अपन बात करें question 423 आपकी screen पे the hormone produced by the posterior lobe of pituitary gland is यानि कौन सा जो हार्मोन है pituitary gland के posterior lobe के दोरह produce किया जाता है option A है आपका growth hormone option B है आपका vasopressin option C है आपका cortisone and option D है adrenalin तो दो हार्मोन ऐसे होते हैं जो आपकी posterior lobe of pituitary gland से produce होते हैं कौन से एक तो दोस्तों एक तो आपका vasopressin vasopressin या जिसको अपन ADH हार्मोन भी कहते हैं और दूसरा कौन सा होता है आपका oxytosin ये दो हार्मोन ऐसे हैं जो आपकी posterior pituitary gland से क्या होते हैं produce होते हैं ठीक है तो यहां पर जो सही answer क्या होगा दोस्तों यहां पर क्या कुछ हागा कि कौन सा हार्मोन जो है posterior lobe of pituitary gland से प्रोड्यूस होता है तो वो क्या होगा दोस्तों option B option B waste of pressure is the correct answer of discussion जिन्होंने भी option B choose किया उन सभी का जो है यहां पर बिलकुल सही जवाब चलिए next अपन बढ़ते हैं question number 424 आपकी screen पर है premature baby means यान premature baby का क्या meaning होता है option A आपका baby born at 38 weeks option B है आपका baby born at 28 37 weeks option C है आपका baby born at 40 weeks and option D है आपका born after 40 weeks यहां पर क्या है premature baby का meaning होता है वो होता दोस्तो 37 weeks यानि जो है 37 weeks से कम का जो बच्चा होता है जो कम का baby होता है उसको बन क्या कहते है premature baby और उसके अंदर भी range given बात करें तो 28 weeks से लेकर आपका 37 weeks तक की बच्चे की डिलेवरी 28 से 37 वीक के बीच में होती है उसको पर प्रिमेचर बेबी कहते हैं जिसकी डिलेवरी जिस बच्चे की डिलेवरी 37 वीक के बाद होती है ठीक है उसको पर क्या कहेंगे ठीक है जो बच्चा 37 वीक के बाद डिलेवर्ड होगा उसको पर प्रिमेचर बेब नॉर्मल बेबी कहेंगे है फिर कहेंगे मैचूर बेबी ठीक है ओप्शन भी यहां पर बिल्कुल सही जवाब है नेक्स्ट बात करेंगे क्विश्चन भर 426 बर्थ शुट भी रजिस्टर विदिन यहां जो आपको बर्थ रजिस्टर किया जाता है कितने दिन के अंदर कर दिया जाता है बर्थ का रजिस्टर करवाना होता है नेक्स्ट अपन बात करें क्विश्चन भर 427 तो मैटरनल मॉटिलेटी का क्या कोज है option है आपका hemorrhage, option B है enemia, option C है आपका sepsis and option D है all of these यहां पर question number 427 का सही answer क्या हो दोस्तो question में पुछा गया कि maternal mortality का कोज क्या है तो जल्दी से भी comment करेंगे question number 427 तो यहां पर hemorrhage, enemia और sepsis, तिनों ही जो है आपका maternal mortality का कोज है कारण है यानि maternal death का कारण है तो उसका सही answer क्या हो दोस्तो option D, all of these questions का बिलकुल सही answer है next अपन बात करें question number 428 आपके screen पर है the longest vein in the body is in body के अंदर सबसे longest vein कौन सी होती है option A है आपका femoral vein, option B है sepallic vein and option D है आपका long sepallis vein and option D है आपका umbilical vein, जल्दी सभी लोग comment करेंगे question number 428 का सही answer क्या होगा बिलकुल सभी लोग comment करेंगे question number 428 का सही answer क्या होगा longest vein यहाँ पर पुछा है, body के अंदर सबसे longest vein कौन सी होती है, तो कौन सी होती है दोस्तो option C, जो great sepallis vein होती है, great sepallis vein, great sepallis vein जो आपकी होती है वो क्या होती, longest vein होती है body की, option C यहाँ पर सही जवाब next अपन बात करें, question number 429 आपकी screen पर है universal recipient blood group कौन सा है, तो option A है आपका A, option B है B, option C है AB and option D है O universally recipient blood group किसको कहा जाता, जल्दी से सभी लोग comment करेंगे question number 429 का सही answer क्या होगा, question number 429, जल्दी से सभी लोग comment करेंगे question number 429 का सही answer क्या होगा, तो जब भी universal recipient की बात आएगी तो universal recipient की बात की बात की आएगी, तो क्या जाएगा answer सीधा-सीधा, option जो है आपका AB, blood group जो AB है आपका, blood group AB जो है, उसको अपन क्या करते है universal recipient और इसके अंदर भी आपको specific पूछ लिए तो AB positive, AB positive वाला जो blood group है, तो universal recipient है, और यहाँ पर recipient नहीं, अगर के donor आ जाता है याँ, universal donor blood group कौन सा होता तो उस condition में आपका answer के जाएगा blood group हो जाएगा, और उसके अंदर भी specific पूछ जाए तो O negative, O negative जो है आपका universal donor group होता है, blood group, ठीक है चलिए बात करते है, next question के तरफ, question number 430 आपके screen पे है एक group of biologically related individual lying together is known as यहाँ यहाँ पर question में पुछा क्या पुछा गए दोस्तों, एक group of biologically related to the individual lying together is known as, यहाँ पर क्या पुछा गया है, कि एक group है जो biologically related है, individual से, lying जो एक साथ रह रहरा उसको open क्या करेंगे option है आपका society, option B है family, option C है आपका clean and option D है community जल्दी से भी लोग comment करेंगे, question number 430 का सही answer क्या होगा तो क्या होगा दोस्तों, जल्दी से भी लोग comment करें इसके साथ ही में आप सभी को बता देना चाहता हम दोस्तों यहाँ पे जो है आपको MPCHO, BRCHO, CRPF, ESIC की तैयारी करवाई जा रही है जो भी candidates interested हो, वो आज ही अपना registration करवा ले registration fees जो है आपके मातर 399 है 399 registration fees के अंदर आपको according to syllabus आपके तैयारी करवाई जा रही है जिसके अंदर आपको MCQS solve करवाई जाएंगे इसके साथ ही golden points की classes भी आपके लगेगी और आपके साथ ही इनके साथ या आपको जो other personal nursing के लावा जैसे की GKE, current appears तो उनकी classes भी ली जाएगी और जैसे CRPF की आप तैयारी करेंगे तो CRPF के अंदर इसे reasoning भी आएगी तो reasoning के question भी आपको solve करवाई जाएंगे reasoning के class भी आपकी लगेगी मातर 399 के अंदर आपको यह सब मिलेगा इसके लाव और कोई fees नहीं रहेगी इसको आप phone पे, Google पे या Paytm के माज़न से Pay कर सकते हो Pay करना आपको इस number पे कौन से number पे को पे करना है 9024307738 इस number पे क्या करना आपको Pay करना है तो आज यह अपना registration करवाएं और अपनी classes start करें जो अलरड़ी पहले से class हो चुकी उनकी link में मैं आप सबको भेज़ दूँगा after registration के बाद में जैसे आप registration करवाएंगे उसके बाद में आपको सबी classes की link जो है आपको send कर दूँगा ठीक है तो मातर 399 के अंदर आपको registration करवाना है और अपने तयारी आज ही start कर दे नहीं है देरी नहीं करें क्योंकि 14 फर्वरी के बाद में यानि वेलेंटाइन डे के बाद में इसकी जो rate है आपकी हो जाई कितनी 499 फीस कितनी हो जाईगी 499 होगी तो उससे पहले ही आप अपने registration करवा ले और मातर 399 के अंदर according to syllabus अपने तयारी start कर दे आपको pay करना है फोन पे Google पे पैटियम से आप पे कर सकते हो नंबर है 9024307738 में वापड़ से लिख देता हूं 9024307738 इस नंबर पर आपको क्या करना है पे करना है कितना पे करना आपको 399 पे करना है इसको आप फोन पे Google पे पे पैटियम किसी भी माधियम से पे कर सकते हो जो केंडियर्स फोन पे गूगल पे नहीं चलाते हैं वो किसी और माधियम से पे कर सकते है वो मुझे एक बार WhatsApp पे मेशेज है कोल करके बता सकते है इसके साथ ही आपको जो है इसके बारे में और कोई कोई डाउस होता आप इस इनमर मुझे मेरसे जोर कर सकते हैं जब आप payment कर देंगे payment करने के बाद इस्क्रीन सोट आपको successful payment का इस्क्रीन सोट इसी नमबर पे WhatsApp पे भेज देना है ठीक है तो मैं आपको यहां से registration यहां पर आपका जो है confirm कर दूँगा तो जिन्होंने अभी तक registration नहीं करवाया वो आज ही अपना registration करवा ले और अपने तयारी आज ही start कर दें तो चलिए दोस्तो और यह थी अपने question जो अपने आज question solve किये बाकी की जो class होगी अपनी night के अंदर होगी ठीक है दस पजी के आसपास होगी दस पजी के बाद ही होगी लगभी के सारे 10 से 10 चालिस तक जब भी होगी आपको वीडियो का notification मिल जाएगा notification प्राफ्ट करने के लिए आपको क्या करना होगा नीचे जो red के लिए subscribe को बटन दिखा दे रहा होगा उसको अभी subscribe करके bell icon को all पे आपको प्रेस करना होगा तो चलिए इसके साथ अपने बात कर लेते question number 430 का सही answer क्या होगा तो उसको open क्या कहते है family कहेंगे क्या कहेंगे दोस्तो family option B आपे बिल्कु सही जवाब है family question 430 का सही answer क्या हो गया option B family क्या कहेंगे उसको family कहेंगे एक group of biological related to the individual lying together is known as family ठीक है दोस्तो आज यह अपनी class कैसे रही सभी लोग कमेंट करके एक बार मुझे बता दे इसके साथ इस class को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना आपको और अपने जो भी junior senior आपको जो भी friends colleagues जो भी हैं उन सभी को बताना है कि सर मात्र 399 के अंदर आपकी तैयारी करवाई जा रहे है तो आज ही अपना registration करवा ले है राशेशन करवाने के लिए आपको 399 पे करने होगे जिसको आप phone पे Google पे पे टेम के माद़ियम से पे कर सकते हो पे करने के लिए आपको इस नंबर पर क्या करना होगा पे करना होगा फौन पे Google पर या फिर जो भी आपका अविलेबल मॉर् सब्सक्ते इस स्क्रेंशोर्ट भेज़ देना है सक्रेंशबल इमेंट तो चलि上 आज के वीडियो में इतना है बाकी क्लास आप नाइट के अंदर लिए लगबख 30-30 के बाद में अपनी क्लास होगी और इस क्लास आपको ज़्याद ज़्यादा शेयर करना हो तो लिए दोस्तों आज के वडियो में इतनी सभी को बाई बाई